हेलो दोस्तों, मैं rishi anand आप लोगों का स्वागत करता हूं मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Vedic Ganit. तो दोस्तों ये quantitative aptitude by Arun Sharma solution series third चल रही है और इस सीरीज़ में आपको ज्योमेट्री का सॉल्यूशन देखने को मिलने वाला है। ठीक है, ज्योमेट्री का जो इसमें चैप्टर है उस चैप्टर का आपको यहाँ पे सॉल्यूशन देखने को मिलने वाला है। ठीक है, ये अभी पार्ट वन चल रहा है और इस वीडियो में आपको एक से लेके दस तक के क्वेश्चंस के सॉल्यूशन देखने को मिलने वाले हैं। ठीक है, मतलब कितने क्वेश्चंस के आपको सॉल्यूशन मिलेंगे, दस क्वेश्चंस के यहाँ पे पहले दस क्वेश्चंस के सॉल्यूशन देखने को मिलने वाले हैं। और ये आपका लेवल वन चल रहा चल रहा है अभी। ठीक है, लेवल जब जब कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद हम लोग लेवल टू शुरू करेंगे। तो अभी लेवल वन चल रहा है, ठीक है ना। और इसमें जो सवाल होंगे इंग्लिश में भी हैं और हिंदी में भी है। कोई कोई सवाल हो सकता है हिंदी में नहीं है तो उसको मैं समझा दूंगा आपको जहाँ पे नहीं होगा। वैसे मैक्सिमम सवाल जो है ना आपको इंग्लिश हिंदी दोनों में ही मिल जाएंगे यहाँ पे। ठीक है, तो जो भी दोस्त ssc cgl का प्रिपरेशन कर रहे हैं या सीएचएसएल का या फिर ibps bank po/clerk हो गया, उसके में तो पूछा ही नहीं जाता, लेकिन एसबीआई में कभी कभी पूछा जाता है। ज्योमेट्री के कुछ क्वेश्चंस वहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। और जो cat mat xat examination का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। ठीक है, अगर आपके कोई ऐसे दोस्त होंगे जो इनमें से किसी भी चीज़ का प्रिपरेशन करेंगे ना तो उनके साथ प्लीज़ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। ठीक है ना। और इस वीडियो का आप लोग देखिए और इस वीडियो का आपको जो पीडीएफ फॉर्मेट है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पे आपको इसका लिंक मिल जाएगा, पीडीएफ जो होगा इसका, इस वीडियो का, वो आप नीचे से डाउनलोड करके रख सकते हो। साथ ही साथ अगर आपके पास मेरे मेरे साथ अगर आप व्हाट्सएप पे जुड़े हुए हो, ठीक है, व्हाट्सएप वाले ग्रुप पे जुड़े हुए हो, या फिर मेरे साथ अगर आप टेलीग्राम वाले ग्रुप पे जुड़े हुए हो, तो वहाँ पे भी आपको इन कोई भी वीडियोस का या कोई भी पीडीएफ आपको वहाँ पे मिल जाएगा। वहाँ पे मैं अपडेट कर देता हूँ, तो वहाँ से भी आप डाउनलोड करके फ्यूचर रेफरेंस के लिए रख सकते हो। अगर आप इन दोनों का भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप देख लेना और डायरेक्ट क्लिक करके आप मेरे साथ जुड़ जाना, ठीक है ना, वहाँ से आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगेगा आप मुझे ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आता है तो प्लीज़ यार लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। और आपके कोई भी ऐसे दोस्त हों जो इस तरह का कोई भी एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनके साथ शेयर भी ज़रूर कर देना, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हुए, वैसे लेवल वन अभी चल रहा है तो लेवल वन में सिंपल ही सवाल है, उतने ज़्यादा टिपिकल नहीं है, फिर भी मैं सारे सवाल यहाँ पे आपको करवा दे रहा हूँ, ठीक है ना। जैसा जहाँ पे कॉन्सेप्ट होगा मैं आपको बताऊंगा, आपको जिस तरह का जहाँ पे आएगा कॉन्सेप्ट वहाँ पे आपको क्लियर करता चलूँगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं सवाल एक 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 करके देखते हैं, ठीक है।
हाँ तो दोस्तों पहला सवाल आपके स्क्रीन पर है। पहला सवाल क्या बोला जा रहा है यहाँ पे, a vertical stick twenty metre long cast cast a shadow ten metre long on the ground. At the same time a tower cast the shadow fifty metre long on the ground, find the height of the tower. ठीक है, देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, एक छड़ी है, वर्टिकल खड़ी है, ठीक है, जो कितनी लंबी है वो बीस मीटर लंबी है, ठीक है, जिसका जो परछाई बन रहा है, शैडो जो बन रहा है वो कितना बन रहा है आपको दस मीटर लंबा बन रहा है, दस मीटर का लंबा बन रहा है आपको परछाई बन रहा है ग्राउंड पे, सरफेस पे, ठीक है, धरती पर, ठीक है। उसी समय उसी टाइम पे, मतलब मान लो अगर दो बज रहा है तो दो बजे ही एट द सेम टाइम उसी समय a tower cast the shadow, एक टावर भी है जो कि जिसकी परछाई जो बनती है ना भाई साहब, वो कितनी बनती है आपको पचास मीटर लंबी बनती है ग्राउंड पे। तो आपसे पूछा जा रहा है तो फिर उस टावर की हाइट क्या होगी, तो फिर उस टावर की हाइट क्या होगी, ऊंचाई क्या होगी, ये चीज हमसे पूछा जा रहा है। अगर मैं बोलता हूँ ये आपका स्टिक वाला है, क्या है आपका स्टिक वाला, अगर मैंने इसको नाम दे दिया ए बी और सी, इस ट्रायंगल को क्या दे दिया, नाम दे दिया। ये जो स्टिक है ए बी हमारा क्या स्टिक है जिसकी लंबाई कितनी है ट्वेंटी मीटर है, ठीक है, और उसकी जो परछाई बन रही है वो परछाई क्या बन रही है आपको दस मीटर की परछाई बन रही है, नीचे बन रही है परछाई, ठीक है ना। तो ये कितना बनेगा आपको नाइन्टी डिग्री होगा ना, क्लियर है यहाँ तक। चलिए आगे देखते हैं, फिर आगे जो सवाल में बोल रहा है। अब मेरे पास एक और जो है टावर है डी ई, हमारे पास एक टावर है और डी ई एफ एक ट्राइंगल है हमारे पास, ठीक है। डी ई मेरे पास एक टावर है जिसकी हाइट क्या है निकालनी है हमें, तो मैंने क्या बोल दिया एच है, कितना एच मीटर मैंने बोल दिया, एच मीटर, ठीक है। अब इसकी जो परछाई बन रही थी ना वो कितनी बन रही थी आपको पचास मीटर बन रही थी, ठीक है, फिफ्टी मीटर इसकी परछाई बन रही थी, ठीक है ना। तो हमसे पूछा क्या जा रहा है भैया इसकी हाइट क्या होगी, उसी समय की बात हो रही है, मतलब अगर मान लो बारह बजे की बात हो रही है, दस बजे सुबह की बात हो रही है, कुछ भी बात हो रही है ना, तो उसी समय में दोनों का ये आ रहा है, ठीक है। अब क्या है कि दोनों ये क्या हमारे यहाँ पे नाइन्टी डिग्री बनेगा, तो एक चीज यहाँ पे देखो ना कि यहाँ पर क्या है आपको, अगर मैं देखूँ तो दोनों क्या है आपको ट्रायंगल सेम है कि नहीं है, ठीक है। और ऊपर से यहाँ पे क्या बोला जा रहा है सेम टाइम की बात हो रही है, मतलब क्या है कि इसकी हाइट जो छड़ी की जो हाइट है और उसकी परछाई का जो रेशियो है वो आपको यहाँ पर क्या होगा, आपको टावर की हाइट का और परछाई का रेशियो की क्या होगा, इक्वल होगा, ठीक है ना, दोनों ही क्या होंगे आपके इक्वल होंगे। चलिए देख लेते हैं कैसे होंगे। अगर मैं बोलता हूँ ए बी बटे में B C is equal to, ठीक है, यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका डी ई बटे में कितना हो जाएगा आपका ई एफ, समझ रहे हैं बात को, ठीक है। दोनों क्या होंगे, दोनों का रेशियो क्या होगा, हाइट और परछाई का जो रेशियो होगा दोनों का क्या होगा, इक्वल होगा। तो ए बी हमारा कितना दे रखा गया यहाँ पे बीस मीटर दे रखा गया, और बी सी हमारा कितना दस है, चलिए लिख लिया हमने, और डी ई कितना हमारा एच है, एच मीटर है ना टावर की हाइट, और ये कितना आपको पचास है, हो गया। ये जीरो जीरो यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा, तो एच यहाँ से मेरा कितना आ जाएगा, एच आ जाएगा हमारा हंड्रेड मीटर। कितना आ जाएगा एच हमारा? हंड्रेड मीटर। तो इस हिसाब से टावर की जो हाइट हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी? हंड्रेड मीटर। तो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से? करेक्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अगला सवाल करते हैं अब हम लोग। समझ गए होंगे इस सवाल को, ठीक है। सिंपल सा सवाल है, अभी लेवल वन चल रहा है तो सिंपल ही अभी स्टार्टिंग में कुछ कुछ सिंपल सवाल है, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं अगला सवाल देखते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। तो इसमें क्या बोला जा रहा है, in the figure triangle A B C is similar to triangle E D C. If we have AB is equal to 4 centimeter, ED is equal to 3 centimeter, CE is equal to 4.2 centimeter, CD is equal to 4.8 centimeter, find the value of CA and CB. समझिएगा इस सवाल को, क्या बोला जा रहा है कि फिगर हमारे पास यहाँ पे गिवन है। यहाँ पर क्या है कि ABC एक ट्रायंगल है और कौन सा एक ट्रायंगल हमारा दूसरा यहाँ पे EDC, दोनों ही ट्रायंगल क्या है हमारे सिमिलर है, ठीक है। सिमिलर का मैं आपको कंसेप्ट बताऊंगा, तो अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखते हैं सवाल और क्या है, ठीक है। यहाँ पर एक चीज बोला गया है कि ट्रायंगल ए बी सी जो है वो सिमिलर है ट्रायंगल ई डी सी के, ठीक है। यहाँ तक बात क्लियर हो गया होगा आपको। आगे देखिए क्या बोल रहा है कि if we have A B is equal to four centimetre, A B की जो लंबाई है वो कितनी है, चार सेंटीमीटर है, ई डी की है आपको थ्री सेंटीमीटर, सी ई जो है वो आपको फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर और सी डी जो है आपको फोर पॉइंट एट सेंटीमीटर है, ठीक है। हमसे बोला क्या जा रहा है कि सी ए और सी बी की वैल्यू निकालें, मतलब उसकी लंबाई कितनी है सी ए और सी बी की। ए सी या बी सी बोल सकते हैं, कुछ भी बोलो कोई दिक्कत नहीं उसको। सी ए और सी बी की क्या निकालनी है हमें, आ, लंबाई निकालनी है, वैल्यू निकालनी है, ठीक है। चार ऑप्शन आपके पास दे रखा गया है। चलिए आइए देखते हैं, सॉल्व करते हैं इसको। हाँ देखिए, चलिए जो जो आपको यहाँ पे सिमिलर बोला गया है तो कुछ कुछ चीज़ें जो बोली गई है, अगर ये दोनों ट्रायंगल हमारे सिमिलर है ए बी सी और ई डी सी अगर हमारा सिमिलर है तो ये क्या क्या होंगे, अगर ये दोनों सिमिलर है तो इसका मतलब क्या है ए बी और डी ई क्या होंगे आपके पैरेलल होंगे, मतलब करस्पॉन्डिंग साइड्स क्या होते हैं, अगर सिमिलर होता है ना दो ट्रायंगल तो कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स का जो आपको रेशियो होता है वो क्या होता है आपको इक्वल होता है। तो अगर मैं ये चीज़ बोल सकता हूँ, अगर ये वाला जो है लाइन, ये वाला लाइन अगर इसके पैरेलल अगर मैं बोल दूं, ठीक है, ये दोनों पैरेलल है, और ये एंगल जो है ये एंगल किसके बराबर हो जाएगा, इसके बराबर हो जाएगा, और ये एंगल क्या हो जाएगा आपको इसके बराबर हो जाएगा, क्योंकि दोनों को ट्रायंगल क्या बोला जा रहा है सिमिलर बोला जा रहा है, और ये क्या हो जाएगा आपका वर्टिकली अपोजिट एंगल हो जाएगा, ठीक है। अब जो चीज़ दे रखा गया उसको यहाँ पे लिख लेते हैं जिससे आपको समझने में आसानी होगी। ए बी कितना आपको फोर सेंटीमीटर लिख लिया भैया, ई डी कितना बोला जा रहा है, ई डी बोला जा रहा है आपको थ्री सेंटीमीटर लिख लिया ये भी, ठीक है। अब उसके बाद बोला जा रहा है आपको सी ई, सी ई बोला जा रहा है आपको फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर, ठीक है, और सी डी, सी डी आपको फोर पॉइंट एट सेंटीमीटर, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अब हमसे क्या पूछा जा रहा है, सी ए और सी बी की वैल्यू पूछी जा रही है। ये सब सारा चीज हमारे पास क्या है, गिवन है, ठीक है। आइए देखते हैं अब। अब क्या बोला गया यहाँ पे कि ट्रायंगल जो है हमारा, triangle A B C is similar to triangle क्या हो जाएगा आपका ई डी सी, ये दोनों क्या है, ट्रायंगल, दोनों ही ट्रायंगल क्या है आपके सिमिलर है। अगर सिमिलर होता तो करस्पॉन्डिंग साइड्स का जो रेशियो होता है ना वो क्या होता है आपका इक्वल होता है। तो यहाँ पे चलिए लिख लेते हैं। यहाँ पर क्या बोला जा रहा है आपको, अगर दोनों ही ट्रायंगल सिमिलर है तो मेरा क्या हो जाएगा, करस्पॉन्डिंग साइड क्या हो जाएगा, ए बी और कौन सा हो जाएगा, डी ई हो जाएगा। तो ए बी बटे में क्या लिख लिया हमने, डी ई लिख लिया। उसी प्रकार से आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे बी सी बटे में आपका कौन सा आ जाएगा आपका सी डी, ठीक है। करस्पॉन्डिंग साइड्स के क्या होते हैं, रेशियो इक्वल होते हैं। और ए सी बटे में कितना हो जाएगा आपका सी ई। क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। ये हमारा आके बन के आ गया, रेशियो यही आ गया, बस हमें निकाल लेना। ए बी कितना दिया हुआ है, ए बी हमारा यहाँ पे दिया हुआ है चार, और डी ई, डी ई कितना है हमारे यहाँ पे तीन सेंटीमीटर, ठीक है। और बी सी कितना है, बी सी हमको निकालना है, बी सी रहने देते हैं। सी डी कितना है, सी डी हमारा है फोर पॉइंट एट है, ठीक है। उसी प्रकार से ए सी हमारा कितना है, ए सी भी भाई साहब हमको निकालना है तो ए सी को रहने देते हैं। और सी ई, सी ई कितना हमारा फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर, ठीक है। चलिए अब यहाँ से निकाल लेते हैं, तो दो तीनों हमारे क्या आपस में इक्वल है, तो दो हमारे यहाँ पे ऐसे हो सकता है four by three is equal to B C बटे में फोर पॉइंट एट, ठीक है। और एक क्या हो जाएगा आपका four by three is equal to हो जाएगा ए सी बटे में कितना लिख सकते हैं फोर पॉइंट टू। कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि तीनों आपस में बराबर थे। तो यहाँ से मेरा बी सी कितना हो जाएगा, तीन से क्या हो जाएगा, कट जाएगा, सोलह आ जाएगा। तो बी सी बराबर कितना हो जाएगा, बी सी बराबर हो जाएगा हमारा फोर सिक्स ट्वेंटी फोर, और ये हो जाएगा सिक्स पॉइंट फोर हो जाएगा, ठीक है, सिक्स पॉइंट फोर सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से इससे भी तीन से ये कट जाएगा, ये हो जाएगा थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो ए सी बराबर कितना हो जाएगा, ए सी बराबर आ जाएगा मेरा फाइव पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है। तो बी सी मेरा आ गया फोर सिक्स पॉइंट फोर सेंटीमीटर और ए सी कितना हो गया हमका फाइव पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर। हमसे क्या पूछा रहा है, सी ए और सी बी का पूछा जा रहा है, तो ये भी रॉन्ग है, ये भी रॉन्ग है, ये भी रॉन्ग है। सही हमारा कौन सा है, ये डी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आपको समझ में आ गया होगा ये सवाल। चलिए बढ़ते हैं अपना अगला सवाल देखते हैं हम लोग। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है, काफ़ी अच्छा सवाल है। ये सवाल जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एसएससी के एग्जामिनेशन में इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं। तो देखिए सवाल क्या है, the area of similar triangles triangle A B C and D F are 144 centimeter square and 81 centimeter square respectively. If the longest side of the uh, larger triangle ABC be 36 and then the longest side of the smaller triangle DEF is, ठीक है, काफी अच्छा सा सवाल है ये। देखिए यहाँ पर क्या बोला जाए, दो ट्रायंगल हैं मेरे पास, एक तो एबीसी और डीएफ है, मैंने बना दिया है दोनों का पिक्चर यहाँ पे। दोनों का एरिया कितना दे रखा गया, एक का 144 सेंटीमीटर स्क्वायर है और दूसरे का कितना है 81 सेंटीमीटर स्क्वायर है, ठीक है। अब क्या बोला जा रहा है कि लॉन्गेस्ट साइड अगर हम देखते हैं लार्जेस्ट लार्जर ट्रायंगल का, लार्जर ट्रायंगल एबीसी का अगर हम लोग लॉन्गेस्ट साइड देखते हैं तो उसका कितना आ रहा है 36 सेंटीमीटर आ रहा है। तो हमसे पूछा जा रहा है कि longest side small small triangle का जो लॉन्गेस्ट साइड है ना उसका कितना लेंथ होगा, ये हमें आप बता दीजिए। तो देखिए हमारे पास दो ट्रायंगल बने हुए हैं, कोई भी कुछ ले लो, कोई दिक्कत नहीं उससे। अगर मैं बोलता हूँ ये ए बी सी ये वाला ट्रायंगल है, ठीक है, और इसका एरिया कितना है भाई साहब, इसका एरिया आपको एक सेंटीमीटर स्क्वायर है, ठीक है। और दूसरा ट्रायंगल जो हमारा डी ई एफ है, इसको नाम दे दिया हमने डी ई एफ, ठीक है ना, डी ई एफ, और इसका कितना आपको 81 सेंटीमीटर स्क्वायर है, ठीक है। अगर मैंने बोलता हूँ कि यहाँ पे बी सी जो है ना, बी सी हमारा क्या है, लॉन्गेस्ट साइड है, बी सी क्या है हमारा लॉन्गेस्ट साइड है, ठीक है, और इस बिगर ट्रायंगल का, बड़े वाले ट्रायंगल का, ठीक है, लार्जर ट्रायंगल का। और इसमें मैंने बोल दिया कि ई एफ जो है ना हमारा, ई एफ क्या है, स्मॉल ट्रायंगल का लॉन्गेस्ट साइड है, ठीक है। अब एक चीज यहाँ पे जान लो, यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, एक तो बोला जा रहा है कि ट्रायंगल ए बी सी जो है ना वो सिमिलर है ट्रायंगल डी ई एफ के। तो एक कंसेप्ट जान लो, जब भी दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं, जब भी दो ट्रायंगल क्या होते हैं सिमिलर होते हैं, तो उनके करस्पॉन्डिंग साइड का जो स्क्वायर होता है ना, या ऐसे समझ लो कि ratio of, ratio of area of triangles is equal to, समझिएगा ध्यान से, अगर दो ट्रायंगल कभी भी सिमिलर होते हैं तो ratio of area of triangles, ठीक है, is equal to the ratio of square, ratio of square of, ratio of square of square of their corresponding sides, their corresponding corresponding sides, ठीक है। मतलब क्या है कि अगर मैं बोलता हूं अगर यहाँ पर दो, दो ट्रायंगल हैं जो कि सिमिलर है, तो इसका ले ली area of triangle A B C बटे में area of triangle D E F is equal to कितना हो जाएगा आपका, ratio of square of their corresponding sides. तो इसके करस्पॉन्डिंग साइड्स कौन कौन से हो जाएंगे, एक तो हो जाएगा ए बी बटे में डी ई का स्क्वायर, ठीक है, एक तो ये करस्पॉन्डिंग साइड हो जाएगा, एक हो जाएगा वो बी सी बटे में ई एफ का स्क्वायर, और एक कौन सा हो जाएगा आपका ए सी बटे में डी एफ का स्क्वायर हो जाएगा ना, यही होगा। लेकिन हमने क्या बोला है कि इसका B C longer longest side है लार्जर ट्रायंगल का, स्मॉलर ट्रायंगल का क्या कौन सा आपको ई एफ है, ठीक है। तो area of triangle A B C, area of triangle A B C कितना आपको 144 है, मैंने लिख लिया 144, और बटे में area of triangle D E F कितना हो जाएगा 81, ठीक है। यहाँ पर कौन सा ले लेंगे, यही ले लेंगे ना, बी सी बटे में ई एफ का क्या हो जाएगा आपका स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। इस चीज को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, बी सी बटे में E F is equal to root under 144 बटे में कितना हो जाएगा आपको 81 हो जाएगा, हो जाएगा ना। अच्छा बी सी क्या है, बी सी हमको दिया हुआ है, बी सी कितना दे रखा गया, लॉन्गेस्ट साइड का कितना 36 है, बी सी कितना 36 है, ये कितना आपको 36 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे लिख लेते हैं 36, ठीक है। ई एफ हमने निकालना है, ई एफ हमने लिख लिया, ये कितना हो जाएगा आपको 12 हो जाएगा, 12 बटे में कितना हो जाएगा 9 हो जाएगा। तो ई एफ यहाँ से कितना आ जाएगा, ई एफ अगर आप करोगे तो ई एफ कितना आ जा रहा है, बारह तिया कितना हो जाएगा छत्तीस, नौ तिया कितना हो जाएगा आपको सत्ताईस। तो ई एफ कितना हो जाएगा आपको सत्ताईस सेंटीमीटर। ई एफ की वैल्यू कितनी आ गई सत्ताईस सेंटीमीटर। देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन सही होना चाहिए, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। ठीक है, चलिए बढ़ते, ये वाला आपको ध्यान रखने वाली बात है, बहुत जगह ये वाला कंसेप्ट लगेगा, ठीक है ना, इस चीज को ध्यान रखिएगा। Ratio of area of triangles, अगर हम रेशियो लेते हैं किसी भी दो सिमिलर ट्रायंगल, इस बात ध्यान दीजिएगा, इफ अगर दोनों ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तब ये होता है, ठीक है, इस चीज को ध्यान रखो, करस्पॉन्डिंग साइड्स के स्क्वायर के इक्वल होता है, ratio of the ratio of square of their corresponding sides. ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। यहाँ पर क्या बोला जाए, two isosceles triangles have equal angles and their areas are in the ratio 16 and 25, find the ratio of their corresponding heights. ठीक है, देखो यहाँ पे दो आइसोसेलेस ट्रायंगल है, ठीक है, हैव देयर इक्वल एंगल्स, उनके एंगल्स क्या है इक्वल है, ठीक है, एंगल्स क्या है उनके दोनों के इक्वल हैं। ठीक है, जैसे हम यहाँ पे दो ट्रायंगल बना रखे गए, यहाँ पर बोला गया दो आइसोसेलेस ट्रायंगल है जिनके क्या है आपको एंगल्स जो है इक्वल है, और क्या बोला जाए एरिया का जो है रेशियो वो कितना आपको 16 और 25 का है, सोलह इस टू पच्चीस है। Find the ratio of their corresponding heights, उनके हाइट के क्या करस्पॉन्डिंग हाइट्स के क्या निकालने हैं यहाँ पे रेशियो निकालने हैं। तो मेरे पास दो ट्रायंगल है, दोनों आइसोसेलेस हैं हमारे पास, ए बी सी हम बोल सकते हैं इधर। अगर आइसोसेलेस है तो इसका मतलब क्या ये दोनों क्या होंगे आपके इक्वल होंगे, और इसको क्या बोल दिया हमने डी ई एफ, ये भी ट्रायंगल है आपको आइसोसेलेस है, और ये भी क्या होंगे आपस में इक्वल होंगे, आइसोसेलेस है तो दो ट्रायंगल दो साइड क्या होते हैं इक्वल होते हैं ना आइसोसेलेस के। ठीक है, अब क्या बोल रहा है कि ये एंगल क्या है आपको इसके बराबर है, दोनों का एंगल क्या बोले जा रहा है equal angles, have their equal angles, और ये एंगल जो है आपको क्या है इसके बराबर है, ठीक है, और ये वाला जो एंगल है ना वो इस ट्रायंगल के बराबर है, इस एंगल के बराबर है। ठीक है, तो इस तरह से अगर सारे एंगल्स क्या आपके इक्वल हैं तो दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएंगे आपके सिमिलर हो जाएंगे, A B C similar to triangle D E F. ठीक है, दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएंगे सिमिलर हो जाएंगे। और जब भी दोनों ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तो मैंने आपको बताया है अभी अभी पीछे आपको बताया एरिया का जो रेशियो होता है ना वो उनके करस्पॉन्डिंग साइड्स के क्या होते हैं आपको स्क्वायर के रेशियो के बराबर होता है। लेकिन यहाँ पे हाइट की बात हो रही है तो हाइट में भी वही चीज होता है। यहाँ पे हाइट की बात हो रही है तो ये वाला हो गया आपको, इसका हाइट हो गया ये वाला, इसको मैंने बोल दिया एच वन, और इसका हाइट ये वाला हो गया, इसको बोल दिया क्या एच टू। इसका मतलब क्या area of triangle A B C बटे में area of triangle D E F is equal to ratio of height, height का जो रेशियो होगा ना उसके क्या होगा आपको स्क्वायर के बराबर होगा। करस्पॉन्डिंग साइड्स, करस्पॉन्डिंग जो हाइट्स होंगे ना ट्रायंगल के, उसके रेशियो के रेशियो के स्क्वायर के क्या होता है, बराबर होता है। चलिए यहाँ पे लिख लेते हैं, ये कितना हो जाएगा सोलह और ये हो जाएगा आपको कितना पच्चीस। तो ये हो जाएगा आपका एच वन बटे में एच टू का हो जाएगा आपको स्क्वायर। तो यहाँ से अगर मुझे एच वन बटे में एच टू निकालना है तो क्या कर लेंगे हम लोग, रूट अंडर सोलह बटे में क्या लिखेंगे यहाँ पे पच्चीस लिख लेंगे, ठीक है। यहाँ से आ जाएगा आपका एच वन बटे में H two that is four बटे में फाइव। तो हाइट का रेशियो क्या आ गया आपका फोर इज टू फाइव। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देखते हैं अब हम लोग। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। अगला सवाल क्या है, the area of two triangles are respectively 9 centimetre square and 16 centimetre square, find the ratio of their corresponding sides. बहुत सिंपल है, अभी अभी मैंने आपको पीछे बताया है, इसका क्या बोल देते हैं हम लोग, 9 सेंटीमीटर स्क्वायर इसका एरिया है, इसको मैंने बोल दिया 16 सेंटीमीटर इसका एरिया है। तो अगर मैं इसका लेता हूँ नाइन बटे में सिक्सटीन, तो इसके क्या हो जाएगा, साइड के क्या हो जाएगा, रेशियो स्क्वायर के रेशियो के क्या होगा बराबर होगा। तो ए बी बटे में डी ई ले लो, ठीक है, इसको नाम दे दो आपको ए बी सी, और ये कौन सा हो जाएगा आपका डी ई एफ। क्लियर है यहाँ तक। इसके क्या होगा आपको स्क्वायर के क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। तो यहाँ से अगर मैं स्क्वायरिंग हटाता हूँ तो ये हो जाएगा नाइन बटे में सिक्सटीन टू दी पावर कितना हो जाएगा, हाफ हो जाएगा, इस इक्वल टू हो जाएगा ए बी बटे में डी ई। तो यहाँ से अगर हटेगा ये चीज़, स्क्वायर रूट अगर मैं हटाऊंगा यहाँ से तो ये आ जाएगा आपका तीन बटे में चार। तो ये क्या हो जाएगा, इनका रेशियो आ जाएगा करस्पॉन्डिंग साइड्स का। तो ये क्या हो गया आपको यहाँ से आंसर हो गया। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा यहाँ से, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलिए बढ़ते अपना अगला सवाल देखते हुए हम लोग। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। अगला सवाल क्या है, two poles of height six metre and eleven metre stand vertically upright on the plane ground. If the distance between their foot is twelve metre, find the distance between their tops. ठीक है, यहाँ पर मैंने आपको फिगर बना रखा गया है, रखा है। यहाँ पर क्या बोल रहा है कि दो पोल्स हैं, एक पोल का आपको सिक्स मीटर है और दूसरे पोल का कितना लेंथ है, इलेवन मीटर है, जो कि अब ऊपर के तरफ खड़े हुए हैं और प्लेन ग्राउंड पे, same plane same plane ground पे दोनों ही टावर के, दोनों ही पोल्स के यहाँ खड़े हैं। अब उनके बीच की जो दूरी है ना, distance between their foot is बारह मीटर, उन दोनों के बीच की दूरी आपको बारह मीटर है। Find the distance between their tops, तो टॉप के बीच में कितनी दूरी होगी, ये चीज़ यहाँ पे हमसे पूछा जा रहा है। ठीक है, तो देखो यहाँ पर एक टावर तो आपको ये वाला है और इस टावर का हाइट ज़्यादा है तो इसको मैंने कितना बोलना पड़ेगा हमको, इलेवन मीटर। ठीक है, और इस टावर की हाइट कितनी कम है, ये कितना हो जाएगा आपको सिक्स मीटर। ठीक है, दोनों के फुट के बीच का दूरी कितना आपको बारह मीटर है, ये हो जाएगा आपको बारह मीटर।
क्लियर है यहाँ तक? तो एक चीज बताइए कि ये दोनों का टावर का टॉप का क्या पूछा जा रहा है हमसे, डिस्टेंस। मतलब क्या है कि हमसे पूछा क्या जा रहा है, ए बी की दूरी। अगर इस टावर का टॉप बी है तो इस टावर का क्या आपको टॉप कितना है, ए है। तो हमको निकालना है यहाँ पे क्या है, ए बी निकालना है, A B is equal to what, ये चीज़ सवाल है, ठीक है। तो देखिए ना, ये अगर 12 मीटर है तो ये एक रेक्टेंगल है, तो मैं बोल सकता हूँ ये भी 12 मीटर होगा, होगा ना, कोई दिक्कत नहीं इससे। अगर ये 6 मीटर है, यहाँ से लेके यहाँ तक 6 मीटर है, तो मैं बोल सकता हूँ कि ये यहाँ से यहाँ तक 6 मीटर ही होगा, ये भी कितना होगा आपको 6 मीटर होगा, बोल सकते हैं ना, कोई दिक्कत नहीं इससे। जब ये 6 मीटर है, ये पूरा इले-, 11 है, तो सिक्स, इलेवन माइनस सिक्स कितना हो जाएगा यहाँ पे, 5। तो ये वाला पार्ट कितना हो जाएगा आपको यहाँ से 5 हो जाएगा। क्लियर है ना। अब ये 5 है, ये 12 है, तो ये हमारा आप यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम लगा के भी निकाल सकते हो। अगर आपको ट्रिपलेट याद है तो आप यहाँ से ट्रिपलेट से भी निकाल सकते हो। तो कितना जो 5 12 और ये कितना हो जाएगा 13 मीटर, ये कितना हो जाएगा आपको 13 मीटर। तो दोनों पोल, पोल के टावर की जो दूरी है वो कितनी है यहाँ पे 13 मीटर है, सॉरी 13 सेंटीमीटर में नहीं, ये जवाब आपको सेंटीमीटर दे रखा गया, मीटर में होगा, ठीक है। सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना, 13 मीटर हो जाएगा यहाँ से इसका जवाब। चलिए अगला सवाल देखते हैं हम लोग। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर। अगला सवाल क्या है, the radius of the circle is 9 centimetre and the length of one of its chord is 14 centimetre, find the distance of the chord from the centre. ठीक है, यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि, अ, एक सर्कल है जिसका रेडियस कितना है 9 सेंटीमीटर है और उसमें कॉर्ड है, ठीक है, उसमें क्या कॉर्ड है जो कि 14 सेंटीमीटर का है। तो हमसे पूछा क्या जा रहा है कि डिस्टेंस बताना है सेंटर से, उस कॉर्ड की कितनी दूरी होगी सेंटर से, ये चीज़ हमें यहाँ पे बताना है। तो देखिए बहुत अच्छा सवाल है ये, आइए देखिए इसको हल किया जाए अब हम लोग। एक सर्कल हमारे पास बना हुआ, अगर मैंने उसका बोल दिया सेंटर ये वाला पॉइंट है, ठीक है, और एक कॉर्ड यहाँ पर हमने बना दिया, ये क्या हमारे पास यहाँ पे एक क्या है कॉर्ड है, ठीक है ना। एक सर्कल का ये सेंटर हो गया, ये क्या हो गया हमारा कॉर्ड हो गया, ठीक है। और ये कॉर्ड का जो है लंबाई कितना 14 सेंटीमीटर, मतलब ये कितना आपको 14 सेंटीमीटर है, ठीक है ना। अच्छा हमसे क्या पूछा जा रहा है, ये कॉर्ड की दूरी कितनी है, तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस हमको निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर मैं इसको कनेक्ट करता हूँ तो ये कितना हो जाएगा, कनेक्ट होकर यहाँ पे आ जाएगा, ये कितना आपको है, आपको 9 सेंटीमीटर होगा ना, क्योंकि सर्कल का रेडियस वही है, तो कितना हो जाएगा ये 9 सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। तो ये 14 है पूरा और इसको मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, तो ये दोनों क्या हो जाएगा इक्वल होंगे ना, हाफ हाफ बांटेगा, ठीक है। ऐसा एक थ्योरम है, अगर आप सेंटर से अगर किसी कॉर्ड पे अगर आप परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हो तो उसको क्या करता है वो हाफ हाफ बांटता है, तो इसका मतलब ये कितना हो जाएगा आपको 7 हो जाएगा। और हमने ये वाला फाइंड आउट करना है, मान लो इसको कितना है एच है, तो हमने एच निकालना है, हमें यहाँ पे एच की वैल्यू निकालनी है, तो एच इज इक्वल टू क्या हो जाएगा पाइथागोरस थ्योरम से एच इज इक्वल टू हो जाएगा रूट अंडर, यहाँ पे कितना लिख लेंगे 9 का स्क्वायर माइनस कितना हो जाएगा यहाँ पे 7 का स्क्वायर, तो 9 का स्क्वायर माइनस 7 का स्क्वायर, तो A square minus B square, तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ 9 प्लस 7 और यहाँ पर क्या लिखेंगे, नौ माइनस सेवन, ठीक है। सॉल्व करने का एक तरीका है, आ, ये कितना हो जाएगा, नौ सात सोलह हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, सात दो नौ हो जाएगा, ठीक है ना। ये सोलह क्या हो जाएगा, बाहर आ जाएगा, कितना हो जाएगा, फोर रूट टू सेंटीमीटर। तो देखिए ये सारा ऑप्शन मुझे रूट में नहीं दे रखा गया, तो इसको हमको हटाना पड़ेगा रूट से। फोर इंटू क्या लिखोगे, रूट टू कितना होता है, one point four one four होता है, तो दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा लगभग कितना, फाइव पॉइंट सिक्स सिक्स सेंटीमीटर के क्या हो जाएगा आपको बराबर हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, ये ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए अगला सवाल देखा जाए। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। अगला सवाल क्या है, find the length of the chord that is at a distance of 12 centimetre from the centre of the circle of the radius 13 centimetre, ठीक है। यहाँ पे अब हमको क्या बताना, कॉर्ड का क्या बताना है, यहाँ पे लेंथ ही बताना है, ठीक है। कॉर्ड का क्या बताना है, लेंथ बताना है, ठीक है। पिछले वाले सवाल में क्या पूछ रहा था, दूरी पूछ रहा था। अब यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि जैसे ये सर्कल है, इसका यहाँ पे हमारा क्या सेंटर है। अब यहाँ पर एक कॉर्ड है जिसका हमको लेंथ बताना है, तो कॉर्ड चलिए यहाँ पे एक बना लेते हैं, कॉर्ड कॉर्ड बना लिया हमने। अब क्या बोल रहा है कि डिस्टेंस, डिस्टेंस कितना सेंटर से उसका जो दूरी है, सेंटर से जो उसकी दूरी है कितना यहाँ पे 12 सेंटीमीटर है, ठीक है। अब रेडियस कितना है इसका, 13 है, तो चलिए 13 कर देते हैं, ये कितना हो जाएगा आपको 13 सेंटीमीटर, ठीक है। हमसे क्या पूछा जा रहा है, ये वाला पार्ट पूछा जा रहा है, ठीक है। ये यहाँ से यहाँ तक की लेंथ पूछा जा रहा है, यहाँ से यहाँ तक क्या पूछा जा रहा है हमसे, लेंथ पूछा जा रहा है, ठीक है। कॉर्ड का लेंथ पूछा जा रहा है। अगर मैं इसका नाम दे दूं ए बी और यहाँ क्या है सी है, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, ए बी हमसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो एक चीज़ देखो यहाँ पे ये क्या आपको परपेंडिकुलर होगा, मैंने अभी आपको पीछे बताया है, ठीक है। ये कितना होगा, परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, ठीक है। तो ये 12 है, ये 13 है। पाइथागोरस ट्रिपलेट से देखोगे तो ये कितना होना चाहिए आपको, 5 होना चाहिए। जब ये 5 है, बी सी अगर 5 है तो ये भी कितना होगा, 5 ही होगा। हमसे क्या पूछा जा रहा था, ए बी, तो ए बी बराबर क्या लिख लोगे, टू इंटू बी सी। यहाँ पे टू इंटू बी सी कितना, जब बी सी कितना है यहाँ पे 5 है, तो 5 दूना कितना हो जाएगा, 10 सेंटीमीटर, ठीक है। तो इसका लेंथ कितना हो जाएगा ए बी का, कॉर्ड का लेंथ हो जाएगा आपको 10 सेंटीमीटर। तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब अगला सवाल देख लेते हैं अब हम लोग। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, O is the centre of the circle, find X, X की वैल्यू यहाँ पे निकालनी है। देखो ये काफी सिंपल सा सवाल है, ठीक है ना। यहाँ पर एक थ्योरम होता है, यहाँ पर थ्योरम यही चीज होता है कि थ्योरम ये चीज होता है, मैं चलिए आपको थ्योरम यहाँ पे बता देता हूँ क्या थ्योरम, बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम है, उसको बता देता हूँ मैं आपको। यहाँ पे मैं यहाँ पे इन सब का नाम दे देता हूँ। इसको मैंने बोल दिया ए और इसको नाम दे दिया आपको बी, ठीक है, और इसको नाम दे दिया सी और इसको नाम दे दिया डी। अगर मैं यहाँ पे इसको नाम दे देता हूँ आपको थीटा, ठीक है, इसका क्या नाम दे दिया, थीटा। तो यहाँ पे एक चीज होता है कि इसका जो होता है ना, ये वाला जो एंगल होता है, इस एंगल का हाफ होता है ये वाला थीटा। क्या होता है इस एंगल का, 35 का हाफ क्या हो जाएगा, थीटा। मतलब मैं क्या बोलूंगा, अगर थीटा इज इक्वल टू मैं क्या बोल सकता हूँ, 35 बटे में 2, ठीक है, क्या हो जाएगा, 35 बटे में 2। मतलब क्या है कि अगर ये हमारे पास सर्कल है, ये थ्योरम है, ये हमारे पास एक सर्कल है और यहाँ पे जो सेंटर पे जो एंगल बन रहा है ऐसे हो जाएगा, और इसके ऊपर कहीं पे भी सेंटर से ऊपर में कहीं पे भी एंगल बनेगा तो ये अगर 2 थीटा है ना, तो ये कितना हो जाएगा आपका, उसका हाफ हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। अब ये एंगल कहीं पे भी बने, ऊपर में सेंटर से ऊपर में कहीं पे भी बने, तो ये वाला क्या हो जाएगा, ये भी क्या हो जाएगा आपको, थीटा हो जाएगा। क्लियर है। ये अगर 2 थीटा है ना, तो ऊपर वाला क्या हो जाएगा, ये थीटा, और ये भी कितना हो जाएगा आपको, थीटा हो जाएगा। तो उसी प्रकार से अगर आप देखोगे तो थीटा का अगर मैं डबल बोलता हूँ, थीटा का डबल कितना हो जाएगा, 35 अगर हो रहा है तो ये एक्स भी क्या है आपको ऊपर में ही है, इस एंगल से ओ के क्या ऊपर में ही, तो एक्स इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, एक्स बराबर हो जाएगा आपको 35 डिग्री। मतलब ऊपर में सारे ही एंगल्स क्या होते हैं यहाँ पे इक्वल होते हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाना चाहिए हमारा, ए ऑप्शन क्या हो जाए यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये थ्योरम आप एकदम याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है। इस तरह का क्वेश्चन इस पे बेस्ड बहुत सारे पूछे जाते हैं। ठीक है, चलिए अब अगला सवाल देख लेते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। आ, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है और अभी अभी जैसा मैंने आपको थ्योरम बताना उसी पे बेस्ड है ये सवाल। चलिए देख लेते हैं ये सवाल क्या है। देखो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि find the value of x, x की वैल्यू निकालनी है। तो अभी भी मैंने आपको बताया कि अगर ये वाला एंगल थीटा है तो x बराबर कितना बोलोगे, x बराबर हो जाएगा आपका 2 थीटा, x बराबर कितना हो जाएगा आपको 2 थीटा होगा। लेकिन अभी हमें यहाँ पे क्या निकालना पड़ेगा, थीटा निकालना पड़ेगा। तो एक चीज यहाँ पे ध्यान देना, अगर मैं इसको नाम देता हूँ O, तो OB is equal to OC होगा और यही OB is equal to OC is equal to मैं OA बोल सकता हूँ। क्यों बोल सकता हूँ कि नहीं, क्योंकि यहाँ पर क्या है, दोनों सब क्या आपको रेडियस है और रेडियस किसी भी सर्कल का क्या होता है सारा इक्वल होता है, तो OB is equal to OC is equal to OA होगा। तो इसका मतलब ये एंगल कितना 20 है और OA OB के बराबर है, तो ये एंगल कितना हो जाएगा आपको, ये भी हो जाएगा आपको 20 डिग्री इधर से इधर हो जाएगा ना। उसी प्रकार से ये 30 डिग्री है तो ये भी कितना हो जाएगा आपको 30 डिग्री हो जाएगा। ठीक है, तो एंगल ए मैं कितना बोल सकता हूँ, एंगल ए बराबर मैं बोल सकता हूँ थीटा है, और थीटा कितने के बराबर है आपको यहाँ पे 20 प्लस 30, दैट इज ये कितना हो जाएगा आपका 50 हो जाएगा। और अभी अभी मैंने आपको बताया x इज इक्वल टू कितना होता है आपको 2 थीटा होता है, तो 2 इंटू क्या बोल दोगे यहाँ पे 50, और 2 इंटू 50 जैसे ही बोलोगे तो वो कितना हो जाएगा आपको 100 डिग्री। मतलब x कितने का बराबर है, 100 डिग्री के क्या है आपको यहाँ पे बराबर है। तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। और इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी सवाल बताए ना बहुत ही सिंपल सवाल थे, और मैं आशा करता हूँ कि आपको सारे ही सवाल जो है ना आसानी से समझ में आ गए होंगे।
ठीक है। तो आपको इस वीडियो का जो पीडीएफ फॉर्मेट है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड करके रख सकते हो अगर चाहते हो रखना तो, ठीक है। और अगर आपको पसंद आता तो यार लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करना। और पहली बार अगर इस चैनल पे आप नए हो, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हो तो सब्सक्राइब तो बनता ही है, सब-, सब्सक्राइब करना भी मत भूलना, ठीक है। तो एट लास्ट दोस्तों, thank you so much for watching my video and best of luck for your future.